जय माता दी दोस्तों, मेरी नई वीडियोस के लिए मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पे क्लिक कीजिए ताकि आपको मेरी नई वीडियोस के नोटिफिकेशन मिल सकें। जय माता दी दोस्तों, मैं आपका इंजीनियर शर्मा एक बार फिर आपके लिए अपनी नई वीडियो लेकर आया हूं। मेरी इस नई वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि हम झाड़ू का प्रयोग करके किस तरह लक्ष्मी प्राप्त कर सकते हैं और मैं आपको झाड़ू से जुड़े शकुन और अपशकुनों के बारे में बताऊंगा। तो चलिए अब हम अपने टॉपिक पर आते हैं। शास्त्रों के अनुसार झाड़ू को भी महालक्ष्मी जी का एक स्वरूप ही माना गया है। झाड़ू से दरिद्रता रूपी गंदगी को बाहर किया जाता है। जिन घरों के कोने-कोने में भी सफाई रहती है वहां का वातावरण सकारात्मक रहता है। घर के कई वास्तु दोष भी दूर होते हैं। साथ ही उनसे जुड़ी हुई बातों का ध्यान रखा जाए तो माँ लक्ष्मी की कृपा भी प्राप्त की जा सकती है। महालक्ष्मी की कृपा प्राप्त करने के लिए झाड़ू का एक उपाय कीजिए। देवी लक्ष्मी की कृपा प्राप्त करने के लिए घर के आसपास किसी भी मंदिर में तीन झाड़ू रखें। यह पुराने समय से चली आ रही परंपरा है। पुराने समय में लोग अक्सर मंदिरों में झाड़ू दान किया करते थे, लेकिन इन बातों का आप जरूर ध्यान रखें। मंदिर में झाड़ू सुबह ब्रह्मा मुहूर्त में ही रखना चाहिए। यह काम किसी विशेष दिन को करना चाहिए। विशेष दिन जैसे कोई त्योहार, ज्योतिष के शुभ योग या शुक्रवार को। इस काम को बिना किसी को बताए गुप्त रूप से करना चाहिए। शास्त्रों में गुप्त दान का विशेष महत्व बताया गया है। जिस दिन ये काम करना हो उसके एक दिन पहले ही बाजार से तीन झाड़ू खरीदकर ले आने चाहिए। घर में पोंछा लगाते समय करें ये उपाय। जब भी आप घर में पोंछा लगाते हैं तब पानी में थोड़ा-थोड़ा सा नमक भी मिला लेना चाहिए। नमक मिले हुए पानी से पोंछा लगाने पर फर्श के सूक्ष्म कीटाणु नष्ट होंगे। साथ ही घर की नकारात्मक ऊर्जा भी खत्म हो जाएगी। घर का वातावरण पवित्र होगा और जिन घरों में पवित्रता रहती है वहां लक्ष्मी जी का आगमन होता है। पुरानी मान्यता है कि गुरुवार को घर में पोंछा ना लगाए। ऐसा करने से लक्ष्मी रूठ जाती हैं। शेष सभी दिनों में पोंछा लगाना चाहिए। घर में झाड़ू कहाँ और कैसे रखें? झाड़ू से घर में प्रवेश करने वाली बुरी अथवा नकारात्मक ऊर्जा नष्ट होती है। अतः इसके संबंध में ये ध्यान रखें कि खुले स्थान पर झाड़ू रखना अपशकुन माना जाता है, इसलिए इसे हमेशा छिपा कर रखें।
भोजन कक्ष में झाड़ू ना रखें, क्योंकि इससे घर का अनाज जल्दी खत्म हो सकता है। साथ ही स्वास्थ्य संबंधी परेशानियों का सामना भी करना पड़ सकता है। यदि अपने घर के बाहर हर रोज रात के समय दरवाजे के सामने झाड़ू रखते हैं तो इससे घर में नकारात्मक ऊर्जा प्रवेश नहीं करती है। यह काम केवल रात के समय ही करना चाहिए, दिन में झाड़ू छिपा कर रखें। अब हम झाड़ू से जुड़े शकुन अपशकुन के बारे में आपको बताएंगे। अगर कोई बच्चा घर में अचानक झाड़ू लगा रहा है तो समझना चाहिए कि अनचाहा मेहमान घर में आने वाले हैं। सूर्यास्त के बाद घर में झाड़ू पोंछा गलती से भी नहीं लगाना चाहिए। ऐसा करना अपशकुन माना जाता है। झाड़ू पर गलती से भी पैर नहीं रखना चाहिए। ऐसा करने पर लक्ष्मी रूठ जाती है। इसे एक अपशकुन माना गया है। कभी भी गाय या अन्य जानवर को झाड़ू से नहीं मारना चाहिए। यह भी अपशकुन माना गया है। कोई भी सदस्य किसी खास कार्य के लिए घर से निकला हो तो उसके जाने के तुरंत बाद घर में झाड़ू नहीं लगाना चाहिए। ऐसा करने पर उस व्यक्ति को असफलता का सामना करना पड़ सकता है। झाड़ू को कभी भी खड़ी करके नहीं रखना चाहिए। इसे भी अपशकुन माना गया है। हम जब भी किसी नए घर में प्रवेश करें उस समय नई झाड़ू लेकर ही घर के अंदर जाना चाहिए। यह शुभ शकुन माना जाता है। इससे घर में सुख समृद्धि और बरकत बनी रहती है। मेरा ये वीडियो आपको कैसा लगा आप मुझे कमेंट्स में बता सकते हैं। मेरी नई नई वीडियोस के लिए मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।